ध्यान से देखा जाए तो यह स्पष्ट होता है कि गद्य रचनाओं में भी कवि शमशेर अपने पूरे वजूद के साथ उपस्थित हैं। वे गद्य और पद्य की भिन्न भाव दशाओं और मुद्राओं में खुलेपन से बातचीत करते हैं। एक कहानीकार के रूप में उनकी विशेषता है ठोस ज़मीन और स्वदेशी गहराई। अपनी कहानियों के बारे में स्पष्ट करते हुए स्वयं शमशेर ने कहा है कि वे कविता के भाव से वहाँ उत्पन्न हो सकती हैं जहाँ वह भाव किसी समस्या की उलझन हो और उसका दर्द सुलगता हुआ सा चित्रपट बनना चाह रहा हो। यहाँ ये एक बात ध्यान रखने की है कि गद्य हो या पद्य, शमशेर की भाषा बनावटी नहीं है। शमशेर खड़ी बोली क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं और उसका ठेठ तथा एक सीमा तक खुरदरा अंदाज उनकी भाषा में भी है। इसीलिए उनकी कहानी पढ़ते समय यह साफ दिखाई देता है कि उनका गद्य बातचीत की शैली का है। वे जैसे बोलते हैं वैसे ही लिखते भी हैं। लिखते समय भी वे बातचीत का खुलापन लाते हैं। स्वयं शमशेर की दृष्टि में उनकी कहानियाँ कविता के उनके अति यथार्थवादी प्रगतिशील बोध से भिन्न हैं और यह बात और भी प्रामाणिक हो जाती है जब हम उनकी कहानी प्लॉट का मोर्चा को देखते हैं। उल्लेखनीय है कि भले ही शमशेर कवि के रूप में अधिक विख्यात हों, लेकिन प्रकाशन क्रम में उनकी गद्य रचनाएं पहले सामने आई। उनका निबंध संग्रह दो आप 1948 में प्रकाशित हुआ, तो कहानी का प्लॉट की कहानियाँ व स्केच उन्नीस सौ बावन नाइनटीन फिफ्टी टू में। अपने और अपनी रचनाओं के संदर्भ में Shamsher Bahadur Singh बहुत ही संकोची अंदाज में प्लॉट का मोर्चा में पाठकों से शुरू में ही इस तरह कहते हैं कि बहुत सी चीज़ें नींद में होती हैं या खुलती हैं। कुछ कहानियाँ इन्हीं चीज़ों की छाया हैं। कहानियाँ कविता के भाव से भी पैदा हो सकती हैं, जहाँ वह भाव किसी समस्या की उलझन होता है और उसका दर्द केवल एक सुलगता हुआ सा चित्रपट बनना चाहता है। कुछ कहानियाँ इस संग्रह में ऐसी ही हैं, शायद जी की बातें सी कहने की कोशिश, गो ये बातें खत्म तो नहीं होती कभी शायद।
यही नहीं, वे यह भी अपनी ओर से बताना नहीं भूलते कि यह संग्रह कुल मिलाकर प्रगतिशील नहीं है। छायावादी युग के अंत का एक व्यक्तित्व इनमें बोल रहा है। महेश दर्पण ने इसे शमशेर बहादुर सिंह के संकोच का परिचायक माना है। कहानी प्लॉट का मोर्चा के बारे में यह कहना समीचीन होगा कि हिंदी साहित्य में अज्ञेय को छोड़कर महायुद्ध के प्रभाव को इतनी मार्मिकता से रेखांकित करने वाले कहानीकार शमशेर बहादुर सिंह ही हैं। इस कहानी में मनोवैज्ञानिक परतें हैं, जैसे आंसुओं का देश सूख गया है, वह कह उठा। वह एकाग्र मन और शांत चित्त था। नगर का कोलाहल अभी मध्यम नहीं हुआ था, लोग अभी बहुत आकुल जान पड़ते थे, वह कह उठा। प्लॉट का मोर्चा में एक ओर महायुद्ध की विभीषिका का प्रभाव अंकित है तो दूसरी ओर कहानी के प्लॉट की खोज में निकला हुआ एक लेखक है। यह लेखक एक महान कहानी की खोज में निकला है। उसे अपना जीवन कहानी के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण नहीं लगता है, लेकिन अचानक लुइसा से मुलाकात होने के बाद कहानी में तनाव उत्पन्न हो जाता है। शत्रु सेना के गुप्त विभाग में काम करने वाली एक महिला अपने साथ एक शिशु के लेकर आती है नरेटर के पास। जब वह महिला उस बच्चे को अपने साथ रखने के लिए नरेटर से कहती है तो वह एकदम गंभीर हो जाता है, महत्वपूर्ण पात्र में बदल जाता है। यहाँ कहानीकार की टिप्पणी है, स्त्री मर्द को जब सहसा डरा देती है तो मन में क्रोध उठता है। कहानीकार ने संकेतों के माध्यम से यह स्पष्ट किया है कि यह महिला शत्रु पक्ष के पुरुषों को अपने जाल में फंसाकर अपने सैनिकों को सौंप देती है और उस बच्चे का पिता का भी वही हाल है। लेकिन युद्ध मोर्चे के सत्तर मील दूर पर अपनी कोख से जने इस बच्चे को वह खत्म होने से बचाना चाहती है। इसलिए वह नरेटर से कहती हैं, लोग कहते हैं तुम हमारे नए कलाकार हो। केवल एक मनुष्य है और बच्चा मानवता का प्रतीक बन गया है। नरेटर सब कुछ जानकर भी लुइसा पर प्रहार या उससे घृणा नहीं कर पाता, बल्कि उसे अपने आलिंगन पाश में कसकर उसे चूम लेता है। यकायक उसके मुंह से निकलता है, लुइसा तुम इतनी सुंदर हो, मैं नहीं जानता था।
पर उसके मन के अंदर अनेक भीषण विरोधी भावों का झंझावात चल रहा होता है। कहानीकार ने नरेटर के माध्यम से यह सवाल उठाया है कि हम क्यों एक सरल प्लॉट को अपने जीवन का हिस्सा नहीं बना सकते हैं। नरेटर को वस्तुतः शांति का प्लॉट चाहिए, पर वह लुइसा के जीवन के बारे में सोचता रह जाता है। यह कहानी युद्ध के विरुद्ध आवाज़ उठाती है, पर बिना शोर मचाए। इस कहानी के अंत में दो पत्र हैं। एक में उस बच्चे के न रहने की खबर है तो दूसरा लुइसा का, जिससे यह जाहिर होता है कि बच्चा स्वस्थ और सुरक्षित है। और वह कहती हैं कि मेरे जीवन का एक सुखी महान दिन आपने सफल किया। शमशेर की यह कहानी अत्यंत मार्मिक है। कहीं-कहीं कहानीकार ने मात्र संकेतों से बड़ी-बड़ी सूचनाएं दी हैं। इस संदर्भ में महेश दर्पण कहते हैं कि आकार में छोटी सी यह कहानी शमशेर की कला बखूबी सामने रखती हैं, जहां आवश्यक विवरणों के लिए कोई जगह नहीं है। इसके स्थान पर कहानी में निहित सांकेतिकता इस कहानी को सतर्कता के साथ पढ़ने की डिमांड करती है। इस प्रकार कहा जा सकता है कि यदि गद्य कवि की कसौटी है तो प्लॉट का मोर्चा कहानी का गद्य इस कसौटी पर खरा उतरता है और गद्य में कविता की सी बिंबात्मकता और सांकेतिकता के कारण कथा भाषा का नितांत निजी मुहावरा बनाता दिखाई देता है। धन्यवाद।